हेलो दोस्तों, फिर से आप सभी का एक नए नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम albendazole दवाई के बारे में बात करने वाले हैं, जो बच्चों में जो पेट के कीड़े मारने की जो दवाई आती है albendazole, वो उसके बारे में हम बात करेंगे। ये सिर्फ ना सिर्फ बच्चों को लेकिन बड़ों में भी जो पेट के कीड़े हो जाते हैं तो उसको मारने के लिए ये दवाई काम में ली जाती है, जिसका नाम है albendazole. तो इस वीडियो में हम जानेंगे albendazole का इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है, इसका डोज क्या रहने वाला है, इसकी सेफ्टी precautions क्या क्या हो सकती है, साइड इफ़ेक्ट्स क्या क्या होती है, कौन ये नहीं ले सकता, ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिए और बिना स्किप करे देखिए। तो जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो जो albendazole होता है वो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी हेलमेंटिक दवाई है, जो कि जो कीड़े होते हैं, पेट के कीड़े, जो वर्म्स होते हैं, उसको हम उसको मारने के लिए ये दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। और इसका जो ग्रुप होता है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी हेलमेंटिक, ये albendazole का ग्रुप होता है। किन किन वर्म्स में ये ये यूज़ ली जाती है, कैसे कैसे कीड़े को ये मारती है, तो टाइप्स ऑफ वर्म्स के बारे में बात करें तो इसमें जो राउंड वर्म होता है, हुक वर्म होता है, थ्रेड वर्म होता है, व्हिप वर्म होता है, इन सब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इनमें से कोई भी अगर अगर बच्चे के पेट में है और उसकी वजह से दिक्कतें हो रही है, बच्चों में खास करके बड़ों में भी होता है, जब ये ये कीड़े होते हैं वो हमारे शरीर में से ग्लूकोज खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, इसी वजह से ज़्यादा हम मीठा खाने खाता खाना खाते हैं तब ये वहाँ पर वो ग्लूकोज उसमें से लेने लगते हैं और तब ये ज़्यादातर हमें परेशान करते हैं। बच्चों में जो वर्म्स देखे जाते हैं वो threadworm और पिनवर्म होते हैं। threadworm और पिनवर्म दोनों एक ही है, जो कि मोस्टली बच्चों में देखे जाते हैं। और जो ये व्हिप वर्म है उसमें albendazole से ज़्यादा मेबेंडाजोल ज़्यादा काम करता है। मेबेंडाजोल भी पेट के कीड़े मारने की ही दवाई होती है। तो हालांकि इन सब में albendazole वर्क तो करता ही है, लेकिन ये व्हिप वर्म में मेबेंडाजोल ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क करता है। और ज़्यादातर केसेस में जो पेट के ये कीड़े होते हैं वो बाद में हमारे जो एनल ओपनिंग होता है, मल द्वार होता है, गुदा द्वार, वहाँ पर जाकर ये रुक जाते हैं और वहाँ पर हमें ईचिंग सेंसेशन आता है। उसकी वजह से पेट में कीड़े होते हैं वह उसकी वजह से जो एनल ओपनिंग होता है, मल द्वार होता है, वहाँ पर हमें खुजली होती है, यानी कि ईचिंग होती है। और जब हम लेटरिन जाते हैं तो उसमें भी ये बाहर आते हैं, जो कि जो कीड़े होते हैं, वर्म्स होते हैं। अब इसके डोज़ के बारे में बात करते हैं कि इसका डोज़ क्या क्या रहेगा। तो बच्चों के लिए सिरप फॉर्म में भी आता है, सस्पेंशन फॉर्म में, जो कि मार्केट में आपको बेंडी नाम से मिल जाएंगे, और भी नाम है इसके, लेकिन ये जो बेंडी नाम का है ये एक फेमस ब्रांड होता है, है। और जो बड़ों के लिए जो टेबलेट फॉर्म आती है उसमें albendazole tablet आती है, नोवम करके आपको मार्केट में मिल जाएगा।
और ये एक साल से छोटे बच्चों में ये यूज़ नहीं किया जाता है, not recommend है। एक से दो साल के बच्चे हैं तो उसको दो सौ मिलीग्राम का सिंगल डोज दिया जाएगा, एक ही डोज दो सौ मिलीग्राम का दिया जाएगा। इसमें लिखा होगा जो बच्चों के लिए जो बोतल होती है उसमें लिखा हुआ रहता है each M L contains albendazole two hundred M G या तो फिर फोर हंड्रेड एम जी ऐसा भी लिखा हुआ हो सकता है। तो आपको टू हंड्रेड एम जी ही देना है। इसमें एक टू हंड्रेड एम जी में फाइव एम एल है, तो आपको बच्चे को अगर एक से दो दो साल से छोटा बच्चा है, एक, एक से दो साल के अंदर का बच्चा है तो उसको आपको फाइव एम एल देना है अगर बेंडी ये सिरप ये सस्पेंशन देना है तो। और अगर दो साल से बड़ा बच्चा है तो उसको four hundred milligram single dose देना होता है। तो और अडल्ट्स में भी बड़े जो लोग होते हैं उनको भी सिंगल टैबलेट, एक ही टैबलेट उसको देनी होती है। एक टैबलेट से जनरली ये आ, सारे जो कीड़े होते हैं उनको ये मार देती है, सारे वर्म्स को मार देती है। लेकिन कुछ केसेस में हर हफ्ते एक टैबलेट ऐसे भी देना पड़ सकता है, ऐसे तीन या चार हफ्ते तक भी देना पड़ सकता है। अब हम बात करते हैं इसके सेफ्टी precautions के बारे में कि किन लोगों को ये नहीं देना चाहिए। तो किडनी डिजीज़ जिन लोगों को है उनको नहीं देना चाहिए, लीवर डिजीज़ जिन लोगों को है उनको नहीं देना चाहिए। और तो और ये लेने से थोड़ा डिजीनेस जैसा यानी कि चक्कर जैसा रह सकता है कि तो ये लेने के बाद आप ड्राइविंग नहीं कर सकते या तो फिर हैवी मशीनरीज ऑपरेट नहीं कर सकते। और तो और ये प्रेगनेंसी में भी ये आपको नहीं यूज़ करना चाहिए, नहीं देना चाहिए। अब हम बात करते हैं इसके ड्रग इंटरेक्शन के बारे में कि कौन सी दवाई अगर आपको चालू है तो उसके साथ में ये नहीं लेना चाहिए। तो इसमें आता है सिमेटिडिन आता है, डेक्सामेथासोन आता है, प्राजिक्वांटेल आते हैं, कार्बामेज़ापिन आता है, ट्रेटिनोविर आता है, फिनोबार्बिटल आता है, फेनिटोइन, ये सारी दवाइयाँ हैं। इनके साथ में ये लेने से कुछ दिक्कतें हो सकती है, तो आपको ये दवाइयों के साथ में albendazole कभी भी नहीं लेनी है। और अब इसके एडवर्स इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इसको लेने से थोड़ा डिजीनेस जैसा यानी चक्कर जैसा रह सकता है, आँखों को आँख मतलब आंखें हमें धुंधली धुंधली हो सकती है, हमारे आंखें देखने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, नोजिया वोमिटिंग यानी कि जी मचलाना और उल्टी होना और बार बार दस्त लगना, न्यूट्रोपेनिया हो सकता है। न्यूट्रोपेनिया यानी कि हमारे जो ब्लड में जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं उनमें से न्यूट्रोफिल होता है एक, उनमें से एक वाइट ब्लड सेल होता है न्यूट्रोफिल, जो कि कम हो जाता है और उसी को हम न्यूट्रोपेनिया बोलते हैं। तो albendazole लेने से न्यूट्रोपेनिया भी हो सकता है और एब्डोमिनल पेन हो सकता है और तो और हेडेक, सिर दर्द रह सकता है और हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है। तो ये कुछ इसकी एडवर्स इफेक्ट कुछ इसकी एडवर्स इफेक्ट थे। तो होप दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा कि albendazole के बारे में सब कुछ कैसे लेना है, इसका डोज क्या रहेगा और किन किन समस्याओं में यूज़ किया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।